नमस्कार। आप सभी बीए पार्ट प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों का आज के व्याख्यान में स्वागत है। आज हम हमारे पेपर सेकंड की जो थर्ड यूनिट है, उसकी जो अगली अवधारणा है, जादू, उस पर चर्चा करने जा रहे हैं। जादू आदिम समाजों के अंतर्गत महत्वपूर्ण अवधारणा है। मनुष्य ने अपनी प्रारंभिक अवस्था से ही अदृश्य और अलौकिक शक्तियों को जानने के प्रति तीव्र अभिलाषा रखी है और मानव मनुष्य इन अज्ञात शक्तियों को जिन तरीकों से जानना चाहता है, वह तरीके दो प्रकार से होते हैं। प्रथम माध्यम यह है कि उस अतिमानवीय, अलौकिक और अदृश्य शक्ति के सम्मुख स्वयं को असमर्थ समझकर नतमस्तक हो जाए, अर्थात अपने को उस अलौकिक, अतिमान्य और अदृश्य शक्ति से कमज़ोर माने। और ऐसा करते हुए पूजा, अर्चना व आराधना के द्वारा उस अलौकिक, अतिमानवीय, अदृश्य शक्ति को प्रसन्न करके उस शक्ति से लाभ प्राप्त करें। यदि मानव ऐसा करता है तो इस प्रक्रिया को धर्म कहा जाता है। दूसरा माध्यम में मानव इस अलौकिक, अतिमानवीय और अदृश्य शक्ति को वश में लेकर, अर्थात अपने नियंत्रण में लेकर अपनी इच्छाओं की पूर्ति करे तो वह जादू के अंतर्गत आती है, अर्थात मानव ने अपने प्रारंभिक अवस्था से ही यह माना कि कोई ना कोई अलौकिक, अदृश्य, अतिमानवीय शक्ति उसके ऊपर है और उसे उस शक्ति को नियंत्रण में लेना है और उस शक्ति को नियंत्रण में लेने के लिए मानव ने दो तरीके अपनाए। पहला तरीका धार्मिक धर्म कहा गया, दूसरा तर, दूसरा तरीका जादू जादू कहा गया। धर्म के अंतर्गत मानव ने उस अलौकिक, अतिमानवीय, अदृश्य शक्ति को के सम्मुख अपने को असमर्थ मानकर उसकी पूजा आराधना या उसके सम्मुख नतमस्तक होकर उससे अपनी मनोकामनाएँ पूर्ण करवाने का प्रयास किया और दूसरे तरीके के अंतर्गत उस अलौकिक, अतिमानवीय और अदृश्य शक्ति को अपने नियंत्रण में लेकर अपनी मनोकामनाओं को पूर्ण करने का कार्य किया, जिसे जादू कहते हैं। अब हम जादू की परिभाषा पर चर्चा करेंगे। सामाजिक मानव शास्त्री मैलिनोव्स्की ने जादू की परिभाषा रखी। मैलिनोव्स्की कहते हैं कि जादू विशुद्ध व्यवहारिक क्रियाओं का योग है, जिन्हें उद्देश्यों की पूर्ति के साधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। अर्थात मैलिनोव्स्की कहते हैं जादू विशुद्ध व्यवहारिक क्रियाओं का योग है, अर्थात जादू के अंतर्गत बहुत सारी परस्पर सम्मिलित क्रियाएँ की जाती हैं और ऐसा करके मानव अपने उद्देश्यों की पूर्ति प्राप्त करता है। इसके अलावा श्यामाचरण दुबे ने भी जादू की परिभाषा रखी। श्यामाचरण दुबे जो कि भारतीय सामाजिक मानवशास्त्री हैं, कहते हैं कि जादू उस शक्ति विशेष का नाम है जिसमें अतिमानवीय जगत पर नियंत्रण किया जा सके और उसकी क्रियाओं को अपनी इच्छानुसार भले बुरे, शुभ अशुभ के उपयोग में लाया जा सके। अर्थात श्यामाचरण दुबे कहते हैं कि अतिमानवीय और अलौकिक शक्ति को अपने नियंत्रण में रख कर रखना ही जादू है और इस तरह उसे नियंत्रित करके मानव अपने शुभ अच्छे बुरे, शुभ अशुभ जो उपयोग हैं उनको काम में लेता है।
फ्रेजर कहते हैं, जादू मनुष्यों के विश्वासों का वह संग्रह है जिस पर किसी प्रकार की आलोचना व पुनः परीक्षण नहीं हो सकता। अर्थात फ्रेजर कहते हैं कि जादू विश्वासों का समग्र योग है और इसकी, इस विश्वास की आलोचना व पुनः परीक्षण नहीं किया जा सकता है। इस आधार पर फ्रेजर ने जादू को सैद्धांतिक और व्यवहारिक बताया और इस कहते हैं कि जादू नकारात्मक और सकारात्मक भी होता है। जादू को सैद्धांतिक व व्यवहारिक में वर्गीकृत किया। व्यवहारिक को भी सकारात्मक और नकारात्मक में फ्रेजर वर्गीकृत करते हैं। अब हम जादू की क्रिया के तत्वों पर चर्चा करेंगे। श्यामाचरण दुबे कहते हैं कि जादू के तीन तत्व होते हैं। पहला, कतिपय शब्द, उच्चारित मंत्र। दूसरा, शब्दोच्चारण तथा विशिष्ट क्रियाएँ। और तीसरा, जादूगर की विशेष स्थिति। श्यामाचरण दुबे कहते हैं कि जादू के अंतर्गत तीन तत्व पाए जाते हैं। सर्वप्रथम वो कहते हैं कि जादू में कुछ शब्दों का या मंत्रों का उपयोग किया जाता है। ये शब्द व मंत्र अपने आप में विशिष्ट होते हैं और जादुई क्रिया का प्रथम तत्व कहलाते हैं। इसके पश्चात श्यामाचरण दुबे कहते हैं कि शब्दोच्चारण तथा विशिष्ट क्रियाएँ जादू क्रिया के तत्व होते हैं, अर्थात जादू की क्रिया के अंतर्गत शब्दों का उच्चारण किया जाता है और इसमें विशिष्ट क्रियाएँ की जाती हैं, अर्थात विशेष प्रकार की क्रियाएँ भी शब्दोच्चारण के साथ साथ की जाती हैं और यह जो शब्दोच्चारण है, यह कतिपय शब्द या मंत्रों का होता है। इसके पश्चात श्यामाचरण दुबे कहते हैं कि इसमें जो तीसरा तत्व है, वह है जादूगर की विशेष स्थिति। अर्थात श्यामाचरण दुबे कहते हैं कि जो शब्दों का उच्चारण करने वाला व्यक्ति है या जादू की जो विशिष्ट प्रकार की क्रियाएँ करने वाला जो व्यक्ति है, वह विशेष स्थिति में होता है, अर्थात उसका जीवन गोपनीय होता है, उसका परिधान गोपनीय होता है, उसके जीवन जीने के तरीके गोपनीय होते हैं, अर्थात वह विशेष व्यक्ति होता है और विशेष स्थिति में कार्य करता है, अर्थात जादुई क्रियाएँ सभी समय नहीं की जा सकती। इस प्रकार श्यामाचरण दुबे जादू के तत्वों को तीन भागों में बांटते हैं। कतिपय शब्द अर्थात मंत्र, शब्दोच्चारण और विशिष्ट क्रियाएँ, और तीसरा जादूगर की विशेष स्थिति अर्थात ऐसी व्यवहारिक क्रियाएँ करने वाला व्यक्ति विशेष स्थिति में होता है। मेलनोस्की भी जादू क्रिया के तत्वों का वर्गीकरण प्रस्तुत करते हैं और मेलनोस्की कहते हैं कि जादू के क्रिया के तत्वों को चार भागों में वर्गीकृत करके समझा जा सकता है। इस क्रम में सर्वप्रथम मेलिनोस्की ने मंत्र को रखा। मेलिनोस्की ने कहा कि मंत्र वे शब्दों के समूह हैं जो एक निश्चित क्रम में तारतम्य के आधार पर बोले जाते हैं और इन शब्दों के क्रम को ही मंत्र कहा जाता है। इसके पश्चात मेलिनोस्की कहते हैं कि जो दूसरा तत्व है वह है भौतिक पदार्थ, अर्थात जादुई जादू की क्रिया के जादुई प्रक्रिया के अंतर्गत जिन पदार्थों का उपयोग किया जाता है, अर्थात जिन भौतिक पदार्थों का उपयोग किया जाता है वह भी जादू क्रिया के तत्व होते हैं। इसके अंतर्गत बिच्छू के डंक, शेर के बाल, शेर के नाखून, मिट्टी, किसी वृक्ष की जड़ें, किसी वृक्ष के फल सभी सम्मिलित किए जा किए जाते हैं। इसके प्रता इसके पश्चात मेलिनोस्की कहते हैं कि कृत्यों की नियमबद्धता भी जादुई क्रिया के आवश्यक तत्व होते हैं, अर्थात मंत्र और पदार्थ जो है उसके साथ साथ जादू की जो क्रिया है उसकी नियमबद्धता भी आवश्यक होती है, अर्थात जादू में नियमबद्धता भी आवश्यक तत्व है। अर्थात कब कौन से मंत्र का उच्चारण करना है, उस मंत्र के साथ साथ किन भौतिक पदार्थों की आवश्यकता होती है और उन भौतिक पदार्थों के साथ साथ किस प्रकार की प्रक्रियाएँ अपनाई जाती हैं, यह भी जादुई क्रिया के महत्वपूर्ण तत्व होते हैं, जिसे कृत्यों की नियमबद्धता के रूप में जाना जाता है।
और मेलनोस्की के अनुसार जादुई क्रिया का जो चौथा तत्व है, उसे हम संवेगों की अभिव्यक्ति कहते हैं। अर्थात मनुष्य के जो संवेग हैं, मनुष्य की जो भावनाएँ हैं, वह किस प्रकार अभिव्यक्त की जाती हैं, इसमें भी जादू क्रिया का महत्वपूर्ण तत्व होता है। अर्थात जादू की क्रिया को करने वाला व्यक्ति किस प्रकार अपने मनोभावों को, अपने संवेगों को नियंत्रित करते हुए, उन्हें वश में रखते हुए जादुई क्रिया की प्रक्रिया को करता है। इस प्रकार मेलनोस्की के अनुसार जादुई क्रिया के चार तत्व होते हैं और श्यामाचरण दुबे के अनुसार जादुई क्रिया के तीन तत्व होते हैं। आज के व्याख्यान में हमने आदिम समाजों के संदर्भ में जादू की अवधारणा पर चर्चा की। इस जादू की अवधारणा के संदर्भ में हमने सर्वप्रथम यही बताया कि जादू उस प्रक्रिया का नाम है जिस प्रक्रिया के माध्यम से मानव अतिमानवीय, अलौकिक और अदृश्य शक्ति पर अपना नियंत्रण स्थापित करता है और इस नियंत्रण के आधार पर वह अपनी मनोकामनाओं के अनुसार कार्य सिद्ध करवाता है। जादू की तीन परिभाषाएँ भी हमने देखी, जिसमें मेलनोस्की, श्यामाचरण दुबे और फ्रेजर की परिभाषाएँ थी। उसके पश्चात हमने फ्रेजर के द्वारा दिया गया जादू का जो मोटा मोटा वर्गीकरण है उस पर चर्चा की और उसके पश्चात हमने जादुई क्रिया के तत्वों पर चर्चा की, जिसमें श्यामाचरण दुबे ने जादुई क्रिया के तीन प्रकार के तत्व बताए और मेलिनोस्की ने चार प्रकार के तत्व बताए। आज के व्याख्यान में इतना ही। अगले व्याख्यान में हम जादू की अगली अवधारणाओं पर, अगली प्रक्रियाओं पर चर्चा करेंगे। धन्यवाद।